इस ड्रामा के नेक्स पार्ट में आप सभी का स्वागत है सो इसकी स्टाइटिंग वहीं से होती है जहाबर हमारा लास पार्ट खतम हुआ था मतलब लिंग रोई फांगने को बचाने के लिए उस पैंथा उसके तरह भाग रहा था इसके बाद जैसी वह गेट उपन करता है त उस बंदे का हाथ पकड़कर खड़ी हुई है मतलब उसका हाथ मोडते हुए तब यू कहता है कि समझ सकता हूं कि तुम से आता डेंजरस तो कोई हो इनी सकता फांगने कहती है विसे तुम्हें आ पर क्या करे हो तब यू कोई जबाब नहीं दे पाता है उसके बाद फांग खुद कर सकती हूं पर मेरी चंता 22 के लिए थैंकि सो मच तभी अचानक से फांगने का पीट करने लगता है तो एक डॉक्टर है तो फांगने को ऐसी हाल में छोड़का जा भी नहीं सकता फांगने को अभी कुछ टाइंग में एक मीटिंग बेटेंड करनी थी इसके बाद पेट में दर्द होने की बाद बीप मीटिंग अटेंड करने के लिए जाती है जब उससे बहां निकल कर आती है तो उसे लगता है कि शायद लिंगरोई चला गया होगा पर वो कुछ तहीं बाद लोट कर आता है उसके लिए कुछ मैडिसंस लेकर आता है फितायट उसके घर इसके घर की हालत कैसी है यह पर फांग निक दो जैसे तैसे सोचाती है लेकिन यहां पर लिंगरोई फोटो को नोटिस करता है अब बच्पन से जानता है बच्पन में दोनों फ्रेंड हुआ करते थे बड़ कुछ ऐसा हुआ इसके बाद दोनों अलग हो गया बच्पन में फांग निक को पसंद करते था फह ओणक नेचर है वह हमेशा पहले की तरह है और अहरु भी वैसा ही है वसे हमेशा सिर्फ आपनी करियर की शिंदा रहती और किसी चीज की फी ने इसके बाहरी को बता चलता है जहां इसका पुराना प्यार है पर देड फांग में जब सुभ जाती है विकॉस उसकी जो प्राब्लम है उसका सॉल्यूशन उसे मिल चुका था अब लिंग्रूई तो बोलकर आ गया था लेकिन उसे अपने घरवालों को भी समझाना है इसके बाद अपनी मौम को समझाता है कि मौम हम दोने शादी करने वाले तब इसकी मौम से समझाती है क कि बेटा इतनी चली शादी करने की जरुद क्या है मुझे पता है कि फांगनिंग के पास हमें बहुत सारा पैसा चुकाना है पर यह नहीं कि तुम से शादी करो तब यहां पर लिंग्रूई कहता है कि मौम आप शुंदा मत करें इन चार-पास दिनों में हम दर में बहुत कि गहरा प्यार हो चुका है और हम दोने को पसंद करते हैं कॉंटक्ट के हिसाब से दूनों दूसरे की फैमिली को नहीं बताएंगे इनकी शादी एक सिफ और सिफ कॉंट्रेक्ट मेरेज है इसके बाद उसकी मौम भी मान जाती है कि अगर लिंग्रूई ने सोचा है तो कु तब उसके डैड कहते हैं कि सच में लड़का कौन है अभी उसके डैड बहुत शॉक होते हैं ब वर फांगने को रोख भी नहीं सकते हैं पर उन्हों नहीं कहाता कि उससे जल्ड़ी-जल्ड़ी शादी करेगी और जल्दी वो जाये का तो थोड़ी जिम्मेदार हो जाएगी पर फैमिली और आय मोशन को समझनी की काबिल!!" उसे सइध और से काम काम देखता है उसके अलावा अलिए में उसे जरह और इंटरस्ट नहीं है पर जब उसकी खुद की फैमिली हो जाएगी तो शायद वो थोड़ी फैमिली के तरफ जिम्मेदार बन जाए इसकी बाद इस दोनों फैमिली एक दूसरे के साथ लंच करने के लिए जाते हैं यहापर सब को सौट आउट हो जाता है लिंग्रोई की जो फैमिली है थोड़ी र जरूत नहीं है दरसल अपनी स्टेप मंगों घंटा पसंद नहीं करती इसके पाद फैमिली जब लंच करकर बाहर आती है तो तांग भी आ जाती है इन सबी की उकेशन में बावाल मचाने इसके बाद हो कहती है कि वह शादी को नहीं मानती हो और तुमने क्या समझ रख रख किस कर लेती है फूरी फैमिली के सामने और तुम्हें पता चल गया हो ना कि हम दोने दूसरे से बहुत प्यार करते हैं सो कब आप में हड़ी ना बनो उसमें ही तुम्हारी भलाई है इसके बाद फैमिली मेंबर भी मान जाते हैं कि इनका रेलेशन दरसल पेक नहीं है सब करनी है इसके बादों कहते हैं कि तुम्हें क्या पसंद है मेरी की बारे में तभी बताता है कि मैं दरसल उसकी तारीफ तो कर सकता हूं वह बहुत थी बड़ बोली है कभी भी कुछ भी बॉल देती है उसमें इतना दिमाख नहीं है कि वह चीजों की वीच में फरक समझ अच्छा लगता है कि चलो कोई तो फांगनिंग की बारे में सब कुछ जानता है मेरे अलावा तबी वो मान जाते हैं कि लिग्रोई से अच्छा लड़का फांगने को कभी नहीं मिल सकता जो कि उसका हमेशा ख्याल रखे पांच दिनों के अंदर यह फांगनिंग और लिग होती है वह अभी यहां पर एक रिपोर्टर बन के आई थी ताकि वह इस मेरज के बारे में कुछ खूफी अचानकारी जान सके अब इतनी बड़ी बिजनिस बूमन की शादी हो रहे हैं तो कोई तो बवाल होना चाहिए इसके बाद यहां पर जब तांग बवाल करने करने कोशिश करती है वह तो बात अलग है वह तो बात अलग है वह तो बात अलग है पर उसे जल्ली से जल्ली एक बेवी चाहिए बिकाज की डैट की कॉंटेक्ट के हिसाब से अकर बेवी नहीं हुआ तो उसका जो प्रोजेक्ट इंफिनिटी है वह उसे चीन लिया जाएगा जोकि उसकी पूरी की पूरी जिंदगी है आप दैट वह कहती है कि तमने कभी डिंक है तब लिंगरी कहते है कि मैं डॉक्टर ह अगले दिन फांग नें लेंगर को लेकर अपने बेद्क काठीक करने हैं आप यहां पर अपने ड्रमे के सैकंड में लीशाइमन को देखते हैं इसके वासाइमन के इंट्री होती है कि काफी सालों बाद घर में आया था अधर देसल फंबर मीदीने सालों पहले से अड़ाप यहां पर लिंगरुई करता है कि यह बहुत चिपक रही है साइमन से यहां पर साइमन और फांगनिंग का रिलेशन है वो बहुत इपटा टाइप का था वलापने उसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्स देती अपनी लाइफ में साइमन भी फांगनिंग का उतना ही यहा बच्पन से ख्याल रखा है और वो हमेशा उसका आइडल टाइप है और मैं क्या बोलूं साइमन इस साइमन उसके जितना अच्छा बंदा कभी होई नहीं सकता वह एकदम परफ्रक्ट है फैमली के सामने लिंग रोई और फांग ने दूसरी की मैरेज को प्रूफ करने के कुसी से भी शादी कर लें लिंग रोई को दिखता है तो लिंग रोई तो काफी डिवोटेड लग रहा था अपने काम में अफ़ दैट लिंग भी फांग निंग को किला नहीं चुटता वह को से लगता है कि साइमन में भी थोड़ी आर्गुमेंट होती है आप शामन कहता ह तो तो लिंग रहा है कि तुम तो उसके हस्बिन भी नहीं हो ना यह उसके बार वी तो चुनता क्यों तो यह बार निंपर खतम होच रहता है तेंक यूद्ध गाइस फूर वाचिंग